आज से विधान सबा का बजट सत्र शुरू होगा सुबा 11 बजे सत्र की कारवाई शुरू होगी सदम के पटल पर आर्थिक सर्वेक्षन रिपोर्ट रखी जाएगी शाम 4 बजे दामी 2.0 का पहला बजट पेश होगा तो करीब 63,000 करोड का ये बजट होने वाला है और 20 जून तक बजट सत्र चलेगा उत्राखंड की पाच्वी विधान सबा का दूसरा सत्र आज से शुरू हो जो 20 जून तक चलेगा सत्र के पहले दिन मुख्यमंत्री पुशकर सिंग्धामी की सरकार विधान सबा के पठल पर वित्य वर्ष 2022 के लिए बजट प्रस्ताव पेश करेग आज वित्री प्रेमचंद अगरवाल सदन में बजट प्रस्ताव रखेंगे वहीं शाम चार बजे धामी 2.0 का पहला बजट पेश किया जाएगा माना जा रहा है कि धामी सरकार बजट में राज्जे के विबिन वर्गों के लोगों के लिए कई उपहरों की गोशना कर सकती है वहीं बीजेपी चुनाओ द्रिश्टी पत्र में किये गए संकल्पों को भी बजट में उतारने का प्रियास दिखना तैय है इस सत्र की तैयारियां उत्राखंड सरकार काफी पहले से कर रही थी तो आज धामी टू पॉइंटों का पहला बजट पेश होगा शाम चार बज़े बजट पेश किया जाएगा सभी के जहन में सवाल है कि इस बार के बजट में क्या खास होगा अनुमान लगा जा रहा है करीब 63 हजार करोड का बजट इस बार पेश होने वाला है कि बड़ी गवर आपको बताना है तो बीच जून तक बजट सत्र चलेगा कि आज से विधान सभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है कि तो सुबह 11 बज़े सत्र की कारवाई शुरू हो जाएगी सदन के पटल पर आर्थिक सर्वेक्षन रिपोर्ट रखी जाएगी शाम चार बज़े धामी टू पॉइंटो का पहला बजट पेश होगा करीब 63 हजार करोड का ये बजट पेश होगा कि बीच जून तक बजट सत्र चलेगा कि बड़ी गवर आपको बता रहा है तो बजट का पिटारा खुलेगा और उसमें से क्या निकलेगा ये देखने वाली बात होगी करीब 63 हजार करोड का बजट पेश होने की उमीद जताई जा रही है दामी टू पॉइंटों का पहला बजट आज पेश होगा तो बजट का पिटारा आज खुल जाएगा और इस बार के बजट में क्या कुछ खास रहने वाला है इस पर सभी की निकाहेट की है 20 जून तक बजट सत्र चलेगा तो करीब 63 हजार करोड का बजट आज पेश किया जाएगा बड़ी घबर आपको बता रहे है तो आज से विधान सबा का बजट सत्र शुरू हो रहा है सुबा 11 बज़े सत्र की कारवाई शुरू होगी सदन के पटल पर आर्थिक सर्वेक्षन रिपोर्ट रखी जाएगी शाम चार बज़े धामी टू पॉइंटों का पहला बजट पेश होगा नेवर मिस एनी अपडेट अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें